So a very good very very good evening to everyone. आप आज मैं आपको अपने दिन की घटना के बारे में बताऊंगा जो वास्तव में अद्भुत है, और मैं आपको बताऊंगा कि श्री कृष्ण कितने ज़िद्दी भगवान हैं। आपको उनकी ज़िद का मालूम नहीं, जिसे बाल हट जिसे कहते हैं, छोटे बच्चे जैसी ज़िद है तो ज़िद है, और कृष्ण को जो चाहिए वो चाहिए, बस उसमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ मैंने कभी नहीं देखा। मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप कोशिश करें कृष्ण से आप निगोशिएट कर लोगे तो आप नहीं कर सकते। वो इतने खूबसूरत हैं, मैं आपको बता नहीं सकता। वहाँ निगोशिएशन का सवाल ही नहीं है। अगर आप सोचो कि जैसे मान लीजिए आप भगवान को रोज़ दस किस करते हैं, पप्पी करते हैं, तो आपको दस ही करनी पड़ेंगी, उससे कम में वो निगोशिएट, वो आप उससे कहोगे मैं यहाँ बिज़ी हूँ, यहाँ बिज़ी हूँ, वहाँ उसको उससे आपको वो निगोशिएट नहीं करता। उसे चाहिए तो दस चाहिए, नियम है तो नियम है, सीधा ऐसा है वो। तो अगर आप उसे दिन में दस बार प्यार करते हैं, याद करते हैं, तो आपको करना ही पड़ेगा, चाहे आप कितने भी बिजी हों, वो निगोशिएट नहीं करता, वो आपको याद दिला देगा कि करो। और वहाँ कॉम्प्रोमाइज़ का तो कोई सवाल ही नहीं है। कृष्ण को जो चाहिए वो चाहिए। <clears throat> अब मैं तुम्हें इसका एक बेहतरीन उदाहरण दूंगा जो मैं आज मैंने देखा। मैं रात में ऐसे ही, कल रात से दो तीन, मैं अभी रात में लेटता हूँ तो ऐसे ही बोलते रहता हूँ भगवान से कि तुम कहाँ हो कृष्ण, तुम कहाँ हो। ऐसे मेरी आदत है, मज़े बार मज़े लेता रहता हूँ। वो फ़ोटो मेरे बगल में रहती है, सोता हूँ तो, और मैं हमेशा ये बोलूँगा तुम कहाँ हो कृष्ण, तुम कहाँ हो, ऐसे कहता हूँ मैं। तो कल रात की बात है, कल रात को ज़्यादा ही <clears throat> मैं कह रहा था तुम कहाँ हो, तुम कहाँ हो, तो शायद लगता है भगवान तक बात पहुँच ही जाती है मेरी बात। तो वो <clears throat> बड़ी मज़ेदार घटना हुई। तो रात में कल बहुत क्रिया की, बहुत ज़बरदस्त सेशन था, लेकिन अब अंधेरे में था तो बनाया वीडियो, वीडियो नहीं बनाया। वो काफ़ी ज़्यादा मतलब एक्टिव था, आप शायद मेरी स्टोरी में अपने इंस्टा पे देखा भी होगा। वो मैं करीब उठा हूँगा मेरे ख्याल से सवा एक, एक सवा एक के आसपास रात में, और वो सेशन चला है साढ़े तीन तक ऐसे चला है। फिर साढ़े तीन बजे बाद मैं सो गया, लेकिन वो बहुत ही विगरस सेशन था, I am telling you. उसमें मैंने सारे मतलब वो ऐसा लगा था जैसे कि सारी बॉडी की एनर्जी सेंट्रलाइज्ड बीच में आ जाएगी, इतना इतना इतनी ज़ोर ज़ोर से मैं हिल रहा था। खैर वो सेंटर की वो <clears throat> तो क्रिया की बात है, पर यहाँ क्या हुआ सुनिए। तो रात में मैं ऐसे ही सोचते सोचते कि तुम कहाँ हो कृष्ण, ऐसे ही बोलते बोलते सो गया। अब क्योंकि जब कृष्ण को इतनी बार पुकारोगे तो वो आएगा, उसका एक नियम भी है, बारहवां अध्याय गीता का, मय्येव मन अधस्तो मयि बुद्धि निवेशसि निवेशसि मय्येव तो ऊर्ध्वं न संशय। इसमें कोई संशय नहीं है कि अगर तुम उसमें अपने मन को इन्वेस्ट कर दोगे तो तुम उसी में ही रहोगे, ठीक है।
तो साहब हम लोग सुबह जैसे मैं रोज़ स्कूल जाता हूँ, यहाँ से लहरपुर 120 किलोमीटर है 110 किलोमीटर करीब मेरा स्कूल पड़ता है यहाँ से। और एक दो फ्रेंड्स आ जाते हैं, साथ में चलते हैं, <clears throat> कभी दो, कभी तीन, कभी जैसे हो जाए। अपना जाते हैं तो गाड़ी निकाल रहे थे। <clears throat> तो जैसे ही गाड़ी निकाले थे तो दो बाबा आ गए। तुम लोग तो बाबाओं से नफ़रत करते हो, मैं नहीं, मैं तो पहले समझ जाता हूँ ये बाबा नहीं आया है, ये पुकारा है तो आया है। <laughs> मेरे तो दिमाग में पहले खटक गया था, ये आ गया। तो मैं भी मन में, मैं पहले ही समझ गया था कि कृष्ण ही है, हो सकते हैं ये भगवान ऐसे ही आते हैं। तुम लोग सोचते हो कि ये कोई विशेष चिंगारी या कोई विशेष किस्म से प्रकट होंगे, नहीं, वो इंसान के रूप में आते हैं, क्योंकि तुम्हारी इंद्रियाँ उसी में लिमिटेड हैं, लेकिन उतना तुम्हारे पास समझ होनी चाहिए कि सुन सको और देख सको। मैं फिर यही कहता हूँ। तो दो बाबा आ गए। <clears throat> तो भाई मैंने बात की, मैंने कहा क्या, मैं समझ गया, मैं तो पहले ही समझ गया यही आ गया होगा। मैंने कहा बताओ भाई क्या चाहिए। तो मैंने अपने पर्स से निकाले सौ सौ रुपये के दो थे, तो मैंने कहा सौ सौ रुपये रख लो। तो मुस्कुराए, कहन हमें तो सौ सौ रुपये नहीं चाहिए। तो मैंने कहा क्या चाहिए? कहन चाय पिलाओ, चाय और नाश्ता। मैंने कहा चाय नाश्ता, यहाँ शादी हुई नहीं अपनी तो खाने के लाले पड़े हैं, दूसरे के लिए क्या बनाएं। हम्म। <laughs> मतलब खुद ही बनाना पड़ता है खाने के लाले का मतलब यही है। मतलब कभी कभी बनाना पड़ता है, वैसे तो मम्मी बनाती है, थोड़ा काम करने वाले बनाती है, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन <clears throat> फिर भी चाय तो खैर मैं पीता भी नहीं। वहाँ कहे कुछ चाय वाय पिलाओ। मैंने कहा भाई चाय बनाने वाली तो है नहीं, अब माता जी भी तो सो रही थी, खैर माता जी भी अंदर थी, मैं ही था उनसे बात कर रहा था। खैर मैंने उनको सौ सौ रुपये दिए, मैंने कहा ये ले जाइए। तो वो बोले नहीं जी सौ रुपये से हमें नहीं चाहिए, हमें चाय वाय पिलाइए। मैंने कहा छोड़िए चाय नाश्ता कुछ कराओ, दूर से आए, राजस्थान से बता रहे थे, हम्म, बालाजी से। <clears throat> मैं कहा सब समझ गया मैं, मैंने सौ सौ रुपये पकड़ाए नहीं लिए। मैंने कहा चलो ठीक है। वो कहने लगे पाँच सौ रुपये दे दो। अब बात पाँच सौ रुपये की फंस गई, मैंने कहा नहीं सौ सौ रुपये ले लो। अब भगवान से कौन निगोशिएट कर सकता है। खैर मैं बैठा गाड़ी में, तब तो पापा आ गए। तो पापा ने कहा जो इनको, मैंने कहा पापा तो सौ सौ रुपये दे रहा था, दो सौ रुपये ले नहीं रही है। कह रहे ठीक है। <clears throat> फिर उन्होंने ले लिए, खैर हैं सौ सौ रुपये। फिर मैं आगे चला गया। आगे की कहानी सुनो, हम लोग निकले हमारे घर से I am के भिटौली पे। मैंने कहा गाड़ी में मैं और ड्राइवर भैया थे, सर एक थे और मैं था, तो जगह खाली थी गाड़ी में, तो मैंने कहा लाओ एक दो लोग बैठा दिए जाए। वैसे कोरोना की वजह से मैं अवॉइड करता हूँ किसी को बैठाना, पर मैंने कहा लाओ पता नहीं आज मूड बना, बैठा लो किसी को, चलो दो लोग मिल भी गए। और कमाल की बात है, वो स्कूल तक गान जाने वाले लोग मिल गए, मतलब लखनऊ भिटौली से लहरपुर तक के लोग मिल गए, जबकि जनरली नहीं मिलते। ठीक है, वो बैठे और वो लहरपुर गए।
और वो लहरपुर में उन्होंने मुझे सौ सौ रुपये तो उन्होंने दे दिए। इसका मतलब ये है कि God has not accepted that two hundred rupees ठीक है, उन्होंने वो दो सौ रुपये एक्सेप्ट नहीं किए, वो वापस कर दिए मुझको। क्योंकि ऐसा कभी नहीं होता कि यहाँ से लहरपुर की सवारी मिले rarest of the rare case एक आध बार कहीं मिली हो, ये बहुत ही छः साल में दो बार, दूसरी बार ऐसा हुआ होगा मेरे ख्याल से। तो मैंने कहा ठीक है <clears throat> गॉड हैज़ नॉट एक्सेप्टेड देखो कृष्ण कितना एडमेंट है, अगर दो सौ, अगर पाँच सौ चाहिए तो पाँच सौ ही लेगा, दो सौ वापस कर दिए उसने मुझको। क्या नहीं, दो सौ नहीं, क्योंकि मैंने सौ सौ दिए थे दो सौ, वह वापस आ गए, मैं समझ गया उसने वापस कर दिए मेरे पैसे। ठीक है, मैंने कहा चलो ठीक है, तुम्हारे पाँच सौ मैं तुम्हें दे दूँगा। <clears throat> दो सौ नहीं एक्सेप्ट करते तो मत करो। खैर, स्कूल में बैठे थे तो फिर आया वो, फिर से कृष्ण आ गया। स्कूल में बैठे थे तो आज शनिवार है ना, सैटरडे, तो वो मांगने वाले आ गए। मेरे दिमाग में जब उनको मैंने दस रुपये दे दिए, मैंने कहा लो भाई, सभी ने दिए पैसे, सभी टीचर्स ने, तो मैंने कहा लो। फिर बाद में मुझे ध्यान आया, ओह ये फिर से अपने पाँच सौ रुपये मांगने आ गया था। खैर मैंने कहा चल घर पहुंच करके मैं तेरे को पाँच सौ रुपये दे दूंगा। मैं समझ गया कि ये बिना पाँच सौ रुपये लिए मानेगा नहीं है, इसको चाहिए तो चाहिए, बस ये कृष्ण का नियम है, पर तुम समझ सको बस। खैर फिर मैं घर वापस आया स्कूल से, <clears throat> तो मैंने इसकी, आज शनिवार था, मैंने पूजा वूजा करी तो पाँच सौ रुपये इसको चढ़ा दिए। मैंने कहा भैया ये ले तो पाँच सौ शांति रख। यहाँ पाँच सौ रुपये चढ़ाया नहीं, दिए नहीं कि उधर गेट पे फिर से आ गया, खट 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 खट। <clears throat> कौन? पूछा, वहाँ भागवत होने वाली है। मैं समझ गया अपने पाँच सौ रुपये लेने आ गया। मैं गया, मैंने कहा ये ले भैया तेरे पाँच सौ रुपये तुझे चढ़ाए थे भी ले जा तू बस, ठीक है। तो आप समझ रहे हो कितना ज़िद्दी है वो। अगर उसको पाँच सौ रुपये चाहिए तो वो पाँच सौ रुपये ही लेगा, वो ऐसे नहीं तो वैसे घूम घूम करके और आकर के तुमसे ले जाएगा, ठीक है, वो दो सौ नहीं लेगा। <laughs> ये इस तरीके से सुबह से तीन बार आया वो, और तीन बार में पाँच पाँच सौ रुपये लेके आखिरी में उसको पाँच सौ रुपये अपने लेके चला गया वो। अब वो पाँच सौ रुपये से जो भी करेगा वो करेगा। सो अब इस चीज़ को तुम एक अजीब सा इंसिडेंस, ये ऐसा कोइंसिडेंस कभी नहीं होता, it's not a coincidence कि तीन बार एक ही चीज़ हो ना, ठीक है। तो इस तरीके से तुम परमेश्वर को समझ सकते हो। अगर तुम उसे पुकारोगे तो वो आएगा, पर तुम समझो। अब तुम्हारे मन में आएगा मैं तो बेवकूफ़ हूँ, दो सौ रुपये दे दिया, अरे तुम किसी बाबा को दो सौ रुपये देते हो, हटा भागो यहाँ से, पाँच रुपये, भागो भागो, सब सब झूठे हो, सब फर्जी हो। Develop that eye to see and understand what actually is happening. तुम्हारे सामने चारों तरफ क्या हो रहा है तुम समझ ही नहीं सकते हो, लेकिन ये तुम तब समझ सकते हो जब तुम खुद उतने डेवलप हो जाओगे, ठीक है ना। तुम्हारी ग्रोथ होनी चाहिए। एक आम आदमी नहीं समझेगा ये सब चीज़ों को जो मैं तुम्हें बता रहा हूँ। अरे बाबा आगे हटाओ, फर्जी फर्जी बाबा सब। लेकिन अगर तुम डेवलप होगे तो तुम्हारे पास वैसे ही लोग आएंगे, वो तुमसे वैसे ही मिलने आएगा, तो तुम समझोगे हाँ ये वास्तव में सच है, ठीक है। तो ये इस तरीके से ज़िद्दी है भगवान श्री कृष्ण। चलिए ठीक है, तो ये एक एग्जाम्पल है, थोड़ा समझो, देखो, मज़े लो। <clears throat> Thank you.